तो राम राज्य की शुरुआत हो चुकी है। कई वीवीआईपी जो कि अयोध्या पहुंच रहे हैं, कई बॉलीवुड एक्टर्स भी, उन्हीं में से एक एक्टर जिन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी है और हर कोई इस वक्त, क्योंकि ये खुशी का पल है, तो भावुक भी नजर आ रहा है। तो आज प्राण प्रतिष्ठा है और जितना भव्य ये कार्यक्रम होने जा रहा है उतनी ही कड़ी सुरक्षा व्यवस्था भी की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में होने वाले इस समारोह में करीब 8000 वीआईपी अतिथियों की उपस्थिति होगी, इसलिए सुरक्षा के लिए आसमान से लेकर जमीन तक निगरानी की व्यवस्था की गई है। पहली बार अयोध्या की सुरक्षा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई की मदद ली जा रही है। करीब 11,000 सुरक्षा कर्मियों की तैनाती होगी, जिसमें राज्य पुलिस के साथ सेंट्रल फोर्स के जवान भी तैनात हैं। पुलिस के मुताबिक एआई को पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर टेस्ट किया जा रहा है। ये तकनीक इस तरह से डेवलप की गई है कि मंदिर परिसर के अंदर हर एक गतिविधि को डिटेक्ट किया जा सकेगा। अगर कोई बार-बार आता है तो तुरंत उसकी गतिविधियों के बारे में सुरक्षा बलों को अलर्ट किया जाएगा। वहीं 8000 सिविल वॉलंटियर्स की भी तैनाती होगी, जो सुरक्षा में तैनात रहने वाले राज्य और केंद्रीय सुरक्षा कर्मियों के साथ कोऑर्डिनेशन में चप्पे-चप्पे की निगरानी करेंगे। आसमान में ड्रोन से सिक्योरिटी मॉनिटरिंग होगी। साथ ही 10,000 से अधिक सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल किए गए हैं, जो चप्पे-चप्पे पर नजर रखने में मददगार बनेंगे। एक तरह से अगर कहा जाए तो प्राण प्रतिष्ठा से पहले अयोध्या नगरी अभेद किले में तब्दील हो गई है। पुलिस अधिकारियों के अनुसार प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम की अचूक सुरक्षा के लिए केंद्र और यूपी सरकार की सुरक्षा एजेंसियों ने साथ मिलकर 7 लेयर की सुरक्षा घेरा तैयार किया है। पहले घेरे में एसपीजी के कमांडो होंगे, जिनके हाथ में अत्याधुनिक हथियार होंगे। दूसरे घेरे में एनएसजी के जवान, तीसरे घेरे में आईपीएस अधिकारी सुरक्षा की जिम्मेदारी संभालेंगे। चौथे घेरे का जिम्मा सीआरपीएफ के जवानों पर होगा। वहीं पांचवें घेरे में यूपी एटीएस के कमांडो हैं, जो किसी भी संदिग्ध परिस्थिति में एक्शन लेने के लिए तैयार हैं। इधर छठे घेरे में आईबी और सातवें घेरे में स्थानीय पुलिस के जवानों की फौज खड़ी है। किसी भी आसमानी हमले से निपटने के लिए एंटी ड्रोन सिस्टम से लेकर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस कमांड कंट्रोल सिस्टम बनाए गए हैं। यानी आसमान से लेकर जमीन तक पूरी निगरानी आज अयोध्या की रखी जा रही है। 7 लेयर का सुरक्षा घेरा बनाया गया है।